Hello everyone, welcome back again to my official YouTube channel. मैं Karan Arora, founder and CEO Itonic Solutions, आप सबको स्वागत करता हूँ। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे यहाँ पे metaverse के टॉप सिक्स प्रोजेक्ट्स के बारे में, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे मना क्रिप्टो करेंसी के बारे में, उसके बाद Axie Infinity के बारे में, then theta coin के बारे में, then sand crypto currency के बारे में, उसके बाद Enj कॉइन के बारे में और लास्ट हम WAX क्रिप्टो करेंसी के बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। उनके चार्ट्स को देखेंगे, कुछ एनालिसिस करेंगे और किस प्राइस के ऊपर आपको बाय करना चाहिए या सेल करना चाहिए, वो सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं। सबसे पहले ओवरऑल मार्केट को अगर हम यहाँ पे एनालाइज करें तो बहुत पहले ये चार्ट्स मैंने आपके साथ शेयर कर दिए थे। उस टाइम पे मैंने आपको बताया था कि बिटकॉइन 54K के अराउंड यहाँ पे आने के पूरे पूरे चांसेस हैं एंड बिटकॉइन यहाँ पे 54 के पे यहाँ पे पहुँच चुका है, फिफ्टी फोर थाउजेंड डॉलर्स पे यहाँ पे पहुँच चुका है। अब अगर यहाँ पे 54,000 के ऊपर ये क्लोज नहीं होता तो नेक्स्ट सपोर्ट हमें देखने को मिल रही है वो 50,900 के अराउंड या 51,000 के अराउंड आप यहाँ पे कह सकते हैं। 51,000 के अराउंड यहाँ पे हमें जो बिटकॉइन का प्राइस है जो नेक्स्ट हमें देखने को मिलेगा। उसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें कि जो नेक्स्ट लेवल है बिटकॉइन का वो है 48,800 का। सो यहाँ से हमारे पास क्लियरली जो क्रिप्टो करेंसी की अगर हम बात करें या हम इसके चार्ट की बात करें तो यहाँ से चार्ट क्लियरली हमारे पास एक एम पैटर्न देखने को यहाँ पे बन रहा था। उससे पहले हम इसको कंसिडर कर रहे थे कि यहाँ पे एक डबल टॉप बना लेगा और डबल टॉप बनाने के बाद यहाँ पे ऊपर की तरफ जाने के चांसेस हैं। लेकिन ओवरऑल जब मैंने 54K को प्रेडिक्ट किया था तब मैंने यहाँ पे बताया था कि ये एक एम पैटर्न यहाँ पे बनाएगा। अब ये एम डिपेंड करता है कि ये एम आपका 50,000 तक जाता है या 48,000 तक जाता है। अगर 48,000 तक जाता है तो बिटकॉइन यहाँ पे इस तरह से ऐसे मूव करेगा। सो ये डिपेंड करेगा कि अभी अगर ये क्लोजिंग हो जाती है इसके ऊपर तो बिटकॉइन यहाँ से ऊपर बढ़ने के चांसेस हो सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ से बिटकॉइन ऊपर नहीं बढ़ता है then यहाँ पे एक ये कह सकते हैं कि बिटकॉइन थोड़ा नीचे की तरफ यहाँ से मूव करेगा। और यहाँ से अगर हम ओवरऑल कंसीडर करें यहाँ पे तो एक हमारे पास यहाँ पे बिटकॉइन के अंदर हेड एंड शोल्डर पैटर्न देखने को मिल रहा है। अगर ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न देखने को मिला हमें तो बिटकॉइन 67,000 की रेंज तक या 70,000 की रेंज तक दोबारा जा सकता है और उसके बाद हम यहाँ पे कुछ इस तरह से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब ये इसका हेड डिपेंड करता है कि हेड ओवरऑल कितना डाउन जाके बनेगा। अब यहाँ से रिकवरी करता है अपने हेड की या थोड़ा और नीचे जाके ये वापस रिकवर करेगा, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो अगर ओवरऑल हम इंडिकेटर्स के थ्रू अगर इसको चेक करें कि इंडिकेटर्स क्या बताते हैं, क्या एनालिसिस पता करते हैं, तो बॉलिंजर बैंड की अगर हम बात करें तो वहाँ पे बिटकॉइन को ये नीचे की तरफ यहाँ पे प्रेडिक्ट कर रहा है कि बिटकॉइन अपने लोअर एंड इस पॉइंट तक जा सकता है। और मैक्सिमम अगर हम देखें तो बिटकॉइन यहाँ तक जो है वो अपना जा सकता है 60,000 के अराउंड अगर ये पंप करता है। अदरवाइज़ यहाँ पे जो हमें सजेशन मिल रही है वो 52,600 के अराउंड मिल रही है। और उसके बाद अगर हम मूविंग एवरेजेस की बात करें तो मूविंग एवरेज मैंने ऑलरेडी बहुत पहले बता दिया था कि जो 50 मूविंग एवरेज है वो यहाँ पे जो है वो ब्रेकआउट हो चुकी है। 50 मूविंग एवरेज के नीचे क्रॉस कर दिया था। जैसे ही 50 मूविंग एवरेज के नीचे क्रॉस किया था उसी दिन मैंने टेलीग्राम पे शेयर किया था कि बिटकॉइन 54,000 पर आएगा, क्योंकि नेक्स्ट सपोर्ट उसकी वे है। अब अगर हम यहाँ पे बात करें 200 डेज मूविंग एवरेज की, अगर यहाँ से ये सपोर्ट लेता है तो बिटकॉइन को मैं 46,000 तक यहाँ पे प्रेडिक्ट कर सकता हूँ कि अगर हम उस एम पैटर्न की बात करें, अगर ये एम पैटर्न बना तो ये बिटकॉइन को यहाँ पे 46,000 तक यहाँ पे लेके आएगा। और यहीं से ही हमारा जो नेक्स्ट पैटर्न है वो हेड एंड शोल्डर भी कंटिन्यू हो सकता है। सो यहाँ पे मैं वर्स्ट केस लेके चल रहा हूँ कि बिटकॉइन 46,000 के अराउंड मैं यहाँ पे इसको प्रेडिक्ट कर रहा हूँ कि 46,000 के अराउंड बिटकॉइन के आने के चांसेस हो सकते हैं, राइट। सो अब बात करेंगे अपने जो metaverse के टॉप प्रोजेक्ट्स हैं। सबसे पहले बात करेंगे मना क्रिप्टो करेंसी के बारे में। सो मना क्रिप्टो करेंसी का अगर मैंने लास्ट चार्ट आपको शेयर किए थे तब मैंने आपको ये सजेस्ट किया था कि यहाँ पे इसका ब्रेकआउट होने वाला है। तो जब ब्रेकआउट हुआ था तो बहुत बुलिश ब्रेकआउट हुआ। तो अभी हमें इस पैटर्न्स को एनालिसिस करनी है कि इस हिसाब से हमें क्या करना चाहिए। सो ओवरऑल अगर आरएसआई को देखें तो 64 के अराउंड है। सो मैं सजेस्ट करूंगा कि R I R S I at least 50 तक जब तक नहीं आती तब तक आप यहाँ पे इसको बाय मत कीजिए। और अगर ये ट्रेंड लाइन भी ब्रेक कर देता है, अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक कर देता है देन हमारे पास यहाँ पे इसका जो प्राइस है वो काफ़ी नीचे की तरफ मूव हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे ये एक डबल बॉटम भी यहाँ पे बना सकता है। अगर मैं यहाँ पे इसको थोड़ा लॉन्ग वे में एनालिसिस करूँ तो यहाँ पे अराउंड ये अगर मार्केट क्रैश करती है तो अराउंड 2.5 डॉलर्स के अराउंड भी यहाँ पे पहुँच सकता है, लेकिन वो तब पहुँचेगा अगर ये लाइन यहाँ से ब्रेक हो जाती है नीचे की तरफ। तो आपको हर एक सपोर्ट लेवल मैं आपको बता देता हूँ जहाँ जहाँ पे आपको बाय करना चाहिए। सबसे पहला जो लेवल है वो है हमारा 4.35 डॉलर, जो कि कल आपको वहाँ पे सपोर्ट मिल चुकी थी, क्योंकि यहाँ पे दो बार टेस्टिंग करने के बाद एक बार कल भी वहाँ पे एग्जैक्ट वहाँ पे ये टेस्ट कर चुका है। उसके बाद अब वहाँ से इसने ऊपर की तरफ रिकवरी लेना स्टार्ट किया, लेकिन अब फिर से नीचे की तरफ मूव कर रहा है। और अगर दोबारा 4.3 के नीचे अगर आपको थोड़ा सा देखने को मिले देन आप इसके ऊपर यहाँ पे ले सकते हैं। और उसके बाद 3.52 के अराउंड आप यहाँ पे मना क्रिप्टो करेंसी को बाय कर सकते हो। 3.52 के ऊपर हमें जो नेक्स्ट सपोर्ट है वो देखने को मिलती है। तो अगर ये ब्रेक करता है तो नेक्स्ट हमारा जो लेवल होगा वो 3.52 के अराउंड हम यहाँ पे इसको बाय करेंगे। तो 3.52 के ऊपर बाय करेंगे और ज़्यादा देर होल्ड अगर आपको नहीं करना तो आप शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पे सेल करके वापस नीचे दोबारा बाय करके, तो हमारी ये स्ट्रैटेजी रहेगी, हर सपोर्ट पे बाय करेंगे और हाफ तक सेल कर देंगे, सपोर्ट पे बाय करेंगे और हाफ तक सेल कर देंगे। तो मार्केट अगर इस हिसाब से नीचे मूव करती है तो हमारी ये पॉसिबिलिटी रहेगी यहाँ पे बाय यहाँ पे सेल, फिर नेक्स्ट वेट करेंगे यहाँ पे बाय यहाँ पे सेल, फिर यहाँ पे बाय यहाँ पे सेल।
यहाँ पे बाय, यहाँ पे सेल और इस पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर बाय और इस पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर सेल। तो हम यहाँ पे ये केस लेके चलेंगे। अगर इनकेस ऊपर की तरफ बढ़ता है देन वेल एंड गुड, तब भी हमारा लॉस नहीं है। लेकिन अगर मार्केट क्रैश कर रही है तब हमें किस हिसाब से ट्रेड लेना है, तो वो मैंने आपको यहाँ पे शेयर कर दिया। सो मना के यह सारे टारगेट्स आपको यहाँ पे अवेलेबल हैं, जिस जिस लेवल के ऊपर आपको यहाँ पे बाय करना है। सो नेक्स्ट हम बात करेंगे एक्सी इन्फिनिटी की। सो एक्सी इन्फिनिटी यहाँ पे अभी एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में मूव कर रही है। तो अगर आप इसका अप ट्रेंड चेक करेंगे तो कंटिन्यूसली ये अपने इसी अप ट्रेंड में मूव कर रही है। अब यहाँ से उसको थोड़ा और डिटेल में एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले अगर देखें तो मूव करने के बाद अब ये अपने साइडवेज में ऊपर आ चुकी है। और अगर आर आई सी की बात करें तो अराउंड 42 के राउंड है। अगर एक हल्का सा डिप हमें और देखने को मिलता है तो आर आई सी अराउंड 30 के राउंड पहुंच सकती है। सो एक्सी इन्फिनिटी के ऊपर अगर आपको इन्वेस्टमेंट करनी है तो आई विल सजेस्ट कि आप 115 डॉलर्स के अराउंड यहाँ पे बिड लगा सकते हैं। करंट प्राइस के ऊपर अगर आपको 126 के सपोर्ट के ऊपर अगर आपको यहाँ पे बाय करना है, सो यहाँ पे ज़्यादा मैं नहीं बोलूँगा कि एटलीस्ट ज़्यादा से ज़्यादा टेन परसेंट तक आप यहाँ पे इसके ऊपर इन्वेस्ट कर सकते हैं। टेन से ज़्यादा मैं सजेस्ट नहीं करूँगा। उसके नीचे वन ट्वेंटी डॉलर की सपोर्ट है, वहाँ पे आप बाय कर सकते हैं। और उसके नीचे वन हंड्रेड फिफ्टीन की स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, तो वन हंड्रेड फिफ्टीन एक अच्छा प्राइस है यहाँ पे इसको बाय करने का। और उसके बाद अगर हम बात करें तो वन ट्वेंटी के ऊपर भी आप कुछ परसेंट अमाउंट यहाँ पे ले सकते हैं। और अगर यहाँ पे ट्रेंड लाइन को देखें आर एस आई की, यहाँ पे हमें क्या सजेशन मिलती है, तो अगर ये बढ़ता है तो आर एस आई मैक्सिमम इसकी 63 के अराउंड पहुँच सकती है। 63 के बाद फिर से हमें रिजेक्शन मिलके वापस ये नीचे की तरफ मूव कर सकता है, मतलब वन थर्टी टू डॉलर्स तक ये जा सकता है। वन थर्टी टू के बाद हमें फिर से नीचे से रिजेक्शन जो है वो एक्सी इन्फिनिटी से मिल सकती है। और अगर बाकी इंडिकेटर्स की बात करें तो बॉलिंजर बैंड यहाँ पे ये भी सजेस्ट कर रहा है कि ये नीचे की तरफ आएगा। वन ट्वेंटी डॉलर्स के अराउंड आप यहाँ पे आप अपनी बाइंग लगा सकते हैं एक्सी इन्फिनिटी के ऊपर। और अगर मूविंग एवरेजेस की बात करें तो मूविंग एवरेज ऑलरेडी यहाँ पे कल उसने ब्रेक कर दी है और उसके बाद प्राइस जो है वो नीचे की तरफ आ चुका है। तो 50 मूविंग एवरेज की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे जो है वो नीचे की तरफ आ चुकी है। सो यहाँ पे नेक्स्ट अगर हम बात करें थीटा कॉइन के बारे में, थीटा कॉइन अभी भी अपने एक ट्राइंगल में मूव कर रहा है। और ये अपने इस अगर सिमेट्रिक ट्राइंगल की बात करें तो अभी तक इसका ब्रेकआउट होना बाकी है। तो अगर आपको ये सही प्राइस में मिलता है देन आप डेफिनेटली आप अपने इसको पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं, क्योंकि ये metaverse क्रिप्टो करेंसी के अंदर आता है। और इनके टॉप प्रोजेक्ट्स जो मैं आपको बता रहा हूँ ये सारे टॉप क्रिप्टो करेंसीज हैं जो कि टॉप हंड्रेड जिनका रैंक अगर हम बात करें वन टू हंड्रेड के बीच में जिनका रैंक आता है, तो ये वो वाली सारी क्रिप्टो करेंसीज हैं। तो ये आने वाले टाइम में आपको अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकते हैं। तो इसको अगर आपको बाय करना है तो सिक्स पॉइंट थ्री डॉलर की सपोर्ट थी, राइट, तो कल वहाँ पे ये टच कर चुका है। अभी ये सिक्स पॉइंट सेवन पे अराउंड पहुँच चुका है, सेवन डॉलर्स के ऊपर रेजिस्टेंस है। तो अगर यहाँ से सेवन को ब्रेक करता है तो नेक्स्ट हम ये मान के चल सकते हैं एट डॉलर का आप टारगेट लेके चल सकते हैं। और अगर आपको दोबारा बाय करना है तो अराउंड फाइव सिक्स डॉलर्स के अराउंड आप यहाँ पे बिड लगा सकते हैं कि सिक्स डॉलर के ऊपर आपका जो थीटा कॉइन है, थीटा टोकन है, ये आपका ऑलरेडी बाय हो जाए, ऑटोमेटिकली बाय हो जाए। तो नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे सैंड क्रिप्टो करेंसी के बारे में, सैंड यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में मूव कर रही है।
तो सैंड की अगर बात करेंगे तो यहाँ से एक बार हमारा ये बन चुका है। अब सेकंड मैं यहाँ पे ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये कुछ इस तरह से बनाए और दोबारा एक अपना नया हाई जो है वो यहाँ पे क्रिएट करे। तो सैंड की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे आपको इसको थोड़ा नीचे आने देना है, और क्योंकि अभी आरएसआई की बात करेंगे तो अराउंड 74 के अराउंड यहाँ पे मिल रही है, और आरएसआई 35, 40, 50 से ऊपर ऊपर ही यहाँ पे मोस्टली हमने देखा है कि ये ट्रेड कर रही है। तो यहाँ से ये मैं बोलूँगा कि अगर आपको इसको बाय करना है तो मैं आपको लेवल्स बता देता हूँ। पहला लेवल है 6.33 के अराउंड, जहाँ से आप इसको बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट लेवल सीधा आपको 5.25 के ऊपर बाय करना है, और उसके बाद का जो लेवल है वो 4.5 डॉलर्स के अराउंड है। सो अगर हम मिनिमम टारगेट की बात करें तो ये आपका 4.5 तक जा सकता है। तो आपको दो लेवल्स के ऊपर बाय करना है, पहला लेवल 6.33 का, दूसरा लेवल 5.25 का, और तीसरा लेवल अगर हम बात करेंगे तो 4.5 डॉलर्स के अराउंड आपको बाय करना है। सो let's say 20% investment यहाँ पे, 30% इन्वेस्टमेंट यहाँ पे और 50% इन्वेस्टमेंट यहाँ पे। तो तीन इन्वेस्टमेंट को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे, उसी हिसाब से आपको यहाँ पे सैंड क्रिप्टो करेंसी को बाय करना है। सो ये एक अभी स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में मूव कर रहा है, जिसको हम यहाँ पे राइजिंग वेज पैटर्न बोलते हैं। सो काफ़ी बुलिश है यहाँ पे हमारे पास सैंड क्रिप्टो करेंसी की अगर हम बात करें। उसके बाद अगर हम बात करेंगे इंजन टोकन की, तो इंजन कॉइन की अगर हम बात करें यहाँ पे, सो इंजन यहाँ से एक डबल टॉप की हमने प्रेडिक्शन करी थी, तो डबल टॉप तो यहाँ पे नहीं बना, लेकिन डबल टॉप को भी ऊपर की तरफ क्रॉस कर चुका है। अब अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ से हमारे पास एक again head and shoulder pattern देखने को मिल रहा है इंजन के अंदर भी। सो अगर मार्केट क्रैश करती है तो इंजन वापस आपका अराउंड 1.2 डॉलर्स तक भी आ सकता है। तो आपको ये सारी चीज़ें ध्यान में देकर ही आपको यहाँ पे बाइंग करनी है। सो अगर गलती से अगर कुछ गलत पॉइंट के ऊपर आपने डिसीजन ले लिया देन आपको लॉस भी हो सकता है। तो एकदम से नहीं गिरेगा, मार्केट धीरे धीरे रिकवर करती है। और टाइम टू टाइम ये भी नहीं है कि जो पैटर्न मैंने आपको बता दिया वो वही पैटर्न रहेगा, टाइम टू टाइम पैटर्न्स भी चेंज होते हैं। और अभी जो पैटर्न दिख रहा है, हो सकता है कि पैटर्न जब चेंज हो जाए उसके बाद हमें कुछ और ही पैटर्न लॉन्ग टर्म में देखने को मिले। सो ये सारे जो पैटर्न्स हैं ये आपके टाइम टू टाइम चेंज होते हैं। जैसे यहाँ पे हमारे पास inverse cup and handle pattern बना था, वो inverse cup and handle pattern बहुत ही बियरिश होता है, उसके बाद चांसेस थे कि ये नीचे की तरफ आएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यहाँ पे उसने एक और पैटर्न बनाया, फिर यहाँ से उसने एक टॉप बनाया, अब उसके बाद फिर से यहाँ पे ये हो सकता है, अब ज़रूरी नहीं है यहाँ पे ऐसे करे, हो सकता है यहाँ से ये एक नया अपना कुछ इस हिसाब से बना ले, राइट। तो वो चीज़ भी टाइम टू टाइम चेंज होती है, आपके पैटर्न्स जो है वो टाइम टू टाइम चेंज होते हैं, तो हमें टाइम टू टाइम इसके ऊपर एनालिसिस करनी पड़ती है। सो यहाँ से अगर हम बात करें तो आपको अगर बाय करना है तो थ्री पॉइंट सिक्स डॉलर्स के अराउंड बाय कर सकते हैं। उसके बाद 2.5 के ऊपर एक अच्छा खासा बाइंग जोन है इंजन का, अगर 2.5 के ऊपर आपको मिलता है देन आप डेफिनेटली इसके ऊपर जो एंट्री है वो ले सकते हैं।
नेक्स्ट अगर बात करेंगे वैक्स क्रिप्टो करेंसी के बारे में तो ये भी हमारे पास एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में मूव कर रही है, लेकिन डे चार्ट के ऊपर अगर आरएसआई की बात करें तो बहुत कम यहाँ पे हमें देखने को मिले, अराउंड 33 के अराउंड हमें जो आरएसआई है वो देखने को मिल रही है। सो, इसको मैं सजेस्ट करूँगा कि अगर आपको इसको बाय करना है सो आई विल सजेस्ट कि आप इसको 0.6 डॉलर्स के ऊपर इसको बाय कीजिए। 0.6 के ऊपर आपको एक अच्छा खासा जो प्रॉफिट है वो ये आपको दिला सकती है, क्योंकि यहाँ पे जो पैटर्न मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पे हमारे पास inverse head and shoulder pattern देखने को मिल रहा है और ये पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पे वैक्स क्रिप्टो करेंसी जो मूव कर सकती है वो कुछ इस हिसाब से मूव कर सकती है। सो, इसको अगर आपको बाय करना है 0.6 डॉलर्स के अराउंड आप यहाँ पे इसको बाय कीजिए। अगर क्योंकि अगर थोड़ा सा भी मार्केट नीचे की तरफ अगर क्रैश करी देन यहाँ पे 0.6 के ऊपर आप इसको उठा सकते हैं, वहाँ से एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी आपके पास और ये आपको एक क्विक प्रॉफिट भी निकाल के दे सकता है। सो, ये थे सारे के सारे आपके metaverse के टॉप क्रिप्टो प्रोजेक्ट्स जिसमें Mana, Axie Infinity, Theta, Sandbox, Enjin और वैक्स क्रिप्टो करेंसी के बारे में हमने डिस्कशन करी। तो इसके अलावा अगर आप किसी भी और कॉइन या टोकन की डिटेल्ड एनालिसिस चाहते हैं देन आप मेरे को इंस्टाग्राम के ऊपर डीएम कर सकते हैं या मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं या कमेंट सेक्शन में मेरे को बता सकते हैं। So I will select randomly, जिसके सबसे ज़्यादा कमेंट्स होंगे तो वही मैं सेलेक्ट करूँगा, उसके ऊपर नेक्स्ट की वीडियो के ऊपर लेके आऊँगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट की और ऐसी Price Prediction वीडियो के लिए। तब तक आप चैनल के साथ बने रहिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट की और ऐसी Price Prediction वीडियो में। Thank you.